अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं आपकी teacher Miss Sadia and you are watching IT Activities channel. Viewers, आज मैं आपको PowerPoint Lecture 6 देने जा रही हूं एंड लेक्चर 5 में हमने जाना था how to edit text और आज के लेक्चर में हम डिस्कस करेंगे how to insert a picture and how to crop a picture in PowerPoint. तो चले बिना वक्त ज़ाया किए हम बिस्मिल्लाह करते हैं। How to insert picture. Viewers, there are many methods to insert picture. सबसे पहले तो I will take a new slide where I want to insert a picture. तो मैं न्यू स्लाइड लूँगी। I will take a blank slide and I want to insert a picture over here. ठीक है, तो अब मुझे क्या करना है, मुझे यहाँ पर पिक्चर को इंसर्ट करना है। I will go to the insert option, then will go to the pictures. ठीक है, तो आपके सामने एक डायलॉग बॉक्स ओपन हो जाएगा और आपने अपनी पिक्चर को सिलेक्ट करना है, जो भी पिक्चर आपने इंसर्ट करवानी है। मुझे डाउनलोड में से अपनी पिक्चर को इंसर्ट करना है। अगर आपने डाउनलोड में नहीं डेस्कटॉप पे रखी है तो डेस्कटॉप से आप ले लेंगे, अपने डॉक्यूमेंट्स में रखी है, म्यूज़िक, पिक्चर्स में, जहाँ से भी किसी भी फाइल में से आपने पिक्चर रखी है, आपने वो फाइल ओपन करनी है, उस पिक्चर को सिलेक्ट करना है एंड then insert. ये आपकी पिक्चर इंसर्ट हो जाएगी PowerPoint में, राइट। व्यूअर्स, पिक्चर को इंसर्ट करने का एक तरीका एक और ये भी है कि सबसे पहले मैं एक न्यू स्लाइड लूँगी, ठीक है, जहाँ पे मुझे अपनी पिक्चर को इंसर्ट करना है। उसके बाद और मुझे यहाँ से डेस्कटॉप से पिक्चर को उठाना है, ठीक है, तो मैंने इस पिक्चर को सिलेक्ट किया, then drag and then drop into the PowerPoint screen. तो आप देख सकते हैं इस तरह से भी मेरी पिक्चर इंसर्ट हो गई, राइट। एंड व्यूअर्स, एक तरीका ये भी है कि सबसे पहले मैं न्यू स्लाइड लूँगी, ठीक है, एंड then मुझे जहाँ से अपनी पिक्चर को उठाना है मैं वो फाइल ओपन करूँगी, ठीक है, मुझे डाउनलोड में से उठाना है। ये मेरे पास डाउनलोड पिक्स आ गई हैं, मुझे वाली पिक्चर को यहाँ पर PowerPoint पर लेकर आना है। मैं यहाँ से इसको सिलेक्ट करूँगी, then drag and then drop into the PowerPoint screen. इस तरह से मेरे पास ये पिक्चर PowerPoint स्क्रीन पर इंसर्ट हो गई है। Now how to crop the picture. Viewers, हम जैसे ही पिक्चर को इंसर्ट करते हैं हमारे सामने एक एडिशनल टूल आ जाता है, पिक्चर टूल, यानी कि हम अपनी पिक्चर पर फॉर्मेटिंग अप्लाई कर सकते हैं। जिस तरह से हमने पहले डिस्कस किया था कि जैसे हम किसी शेप को इंसर्ट करते हैं तो हमारे सामने ड्राइंग टूल आता है, जैसे when I insert any shape, जैसे मैंने इस शेप को इंसर्ट किया तो आप देख सकते हैं कि एक ड्राइंग टूल हमारे सामने आ चुका है कि हम इस शेप पर किस तरह से फॉर्मेटिंग कर सकते हैं। इसी तरह से हम जैसे ही पिक्चर को इंसर्ट करते हैं तो हमारे सामने पिक्चर टूल आ जाता है।
और फॉर्मेट के ऑप्शन पर जाएं तो there are different options and different styles, जिसमें है रिमूव बैकग्राउंड है, पिक्चर स्टाइल है, picture border, picture effects, picture layout. There are the different format options. हम इन सबको बाद में डिस्कस करेंगे, ठीक है। अगर आप यहाँ पर टॉप राइट साइड पर आएँ तो यहाँ पे there is a crop option. Viewers, हम पिक्चर को क्रॉप कब करते हैं? व्यूअर्स, हम पिक्चर को क्रॉप क्यों करते हैं? हम पिक्चर को क्रॉप इसलिए करते हैं कि समटाइम्स हमें अपनी पूरी होल पिक्चर नहीं चाहिए होती, हमें उसका कुछ पार्ट चाहिए होता है, तो उस वक्त हम क्रॉप करते हैं। व्यूअर्स, आप देख सकते हैं कि आपके सामने एक ब्यूटीफुल कैट की पिक्चर है, बट मुझे ये पूरी पिक्चर नहीं चाहिए, मुझे हाफ पोर्शन चाहिए इस कैट का। तो मैं क्या करूँगी, इस पिक्चर को सिलेक्ट करेंगे, then we will go to the crop. Crop पर जाते ही आप देख सकते हैं कि now you can easily resize your picture. हम जो है अपनी पिक्चर को क्या करेंगे, हम अपनी पिक्चर का जितना पोर्शन मुझे चाहिए मैं उतना ही पोर्शन इसका सिलेक्ट करूँगी, ठीक है। जैसे मुझे हाफ पोर्शन चाहिए, मुझे यहाँ पे पूरी कैट नहीं चाहिए, मुझे सिर्फ इतना सा ही पोर्शन चाहिए, तो मैंने इसको सिलेक्ट किया तो आप देखें कि मेरे पास पिक्चर क्रॉप होकर आ गई है। जितना मुझे पोर्शन चाहिए था उतनी मुझे पिक्चर मेरे पास आ चुकी है। तो व्यूअर्स, इस तरह से हम अपनी पिक्चर को क्रॉप कर लेते हैं। व्यूअर्स, हम एक और पिक्चर को क्रॉप करते हैं। देख सकते हैं आपके सामने कितनी ब्यूटीफुल पिक्चर है। मुझे सिर्फ सेंट्रल फ्लावर चाहिए, यहाँ पे साइड पे मुझे क्रॉपिंग करनी है। This is a extra portion for me. तो इसको मैंने कैसे क्रॉप करना है, I will select the picture, ठीक है। पिक्चर को सिलेक्ट करने पर मैं क्रॉप करूँगी। पिक्चर को सिलेक्ट करने के बाद मैंने क्रॉप करना है, ठीक है। क्रॉप मुझे ऐसे करना है कि मुझे सिर्फ और सिर्फ मुझे ये पोर्शन चाहिए, ठीक है, मुझे ये वाला पोर्शन चाहिए, ठीक है, मुझे यहाँ पे सेंट्रल फ्लावर चाहिए। तो आप देख सकते हैं कि आपकी पिक्चर क्रॉप हो गई। जो पोर्शन हमें सिर्फ चाहिए था हमने वो पोर्शन को सिर्फ रहने दिया, बाकी सबको हमने कट कर दिया। तो व्यूअर्स, इस तरह से हम अपनी पिक्चर्स को क्रॉप करते हैं।
Now crop to shape.
Viewers, there are many ways to crop your picture, ठीक है। आप ये देख सकते हैं कि क्रॉप ऑप्शन पे जब हम ड्रॉप डाउन करते हैं तो crop to shape, aspect ratio भी ऑप्शंस आते हैं। क्रॉप टू शेप यानी आप अपनी पिक्चर को डिफरेंट शेप भी दे सकते हैं। जैसे मुझे अपनी ये पिक्चर है, इसको मुझे इस शेप में क्रॉप करना है, तो आप देखिए इस तरह से क्रॉप करने से भी हमारी पिक्चर में ब्यूटी आती है। इसके अलावा अगर मुझे कोई और शेप देनी है तो मैंने कोई और शेप दे सकती हूँ, crop to shape and then if I select a circle, आप देखिए मेरी पिक्चर इस तरह से क्रॉप हो गई है। मुझे अगर ये भी नहीं करनी तो देयर आर डिफरेंट स्टाइल्स, ठीक है। आपके पास बहुत सारे स्टाइल्स हैं, आप किसी भी स्टाइल में अपनी पिक्चर को क्रॉप कर सकते हैं, राइट।
Viewers, sometimes we are very strict about our pictures, especially in professional slides. तो आप पिक्चर को सिलेक्ट करेंगे, क्रॉप पर जाएंगे, ड्रॉप डाउन करें तो आप ये देख सकते हैं there is aspect ratio, ठीक है। So there are the different, आपने कौन सा, पहले तो आपने स्टाइल कौन सा लेना है, स्क्वायर लेना है, पोर्ट्रेट लेना है या लैंडस्केप लेना है। उसके बाद आपके पास जो भी फिक्स्ड रेशो है, जिस रेशो पर आपने अपनी पिक्चर को रखना है, आप उसको सिलेक्ट करेंगे। आप ये देख सकते हैं कि आपकी जो पिक्चर है ये आपने जो डिज़ायर्ड रेशो रखा था उस पिक्चर पर ये पिक्चर आपकी क्रॉप हो चुकी है। So viewers, there are the different ways to crop our picture.
Viewers, it was all about today's lecture. Inshallah, in next lecture we will discuss other features of PowerPoint. Viewers, अगर आपको आज का लेक्चर मेरा अच्छा लगा हो तो जाते जाते काइंडली चैनल को Like एंड Subscribe ज़रूर कीजिएगा, कमेंट भी कीजिएगा। नेक्स्ट लेक्चर तक के लिए अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। टेक केयर, अल्लाह हाफिज़।